अगर आप पहले बाद इस चाम पर विजिट की हैं तो सबसे पहले सबस्क्राइब बटन पर क्लिक किलेजेगा साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन पर भी क्लिक के लिजेगा तो इससे बचने के लिए आपको सबसे पहले खोलना है messaging app और फिर आपको आपका menu button जो है उसे hold करके रखना है थोड़ी देर के लिए उसके बाद आपको एक option मिल जाएगा जहां पे आपको बहुत सारे चीज़े दिखेंगे लेकिन आपको आना है नीचे additional settings पर वहां आते ही जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आपको आपका एक allow web push message का notification radio button के साथ मिल जाएगा तो इसे आपको बस turn off करना है और इसके बाद से अगली बार आपको कोई भी push message नहीं मिलेगा आपके service operator से फिर से एक बार दिखा देता हूँ आपको खोलना है messaging app hold करके रखना है menu button को और उसके बाद आपको जाना है additional setting पर और फिर आपको इस button को turn off कर देना है यह था simple trick push message को बंद करने का I hope आपको वीडियो पसंद आया है तो please like share और subscribe किजएगा मैं मिल हूँ आप से अगले वीडियो में thanks for watching I'll catch you guys in the next video bye bye